Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं लेकर आया हूं वीडियो जिसमें हम देखने वाले हैं जो delhi university Sol के अंदर B.Com Prog और B.Com Hons के स्टूडेंट्स हैं, उनकी semester 1 की एग्जामिनेशन होनी है feb/March 2023 में। उसके अंदर उनका एक सब्जेक्ट हैगा business law, उसका आज हम देखने वाले हैं पेपर का पैटर्न किस टाइप का आने वाला है, मतलब किस टाइप के क्वेश्चंस आने वाले हैं, कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं और किस किस चैप्टर में से क्वेश्चन आएंगे। तो आज की वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके साथ एक Sample Paper जिसमें हम हमें सारे क्वेश्चंस दिखा रखे हैं कि इतने इतने मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं और इस इस चैप्टर में से ये क्वेश्चन आएंगे। ये जो क्वेश्चन Sample Paper है ये कुछ नहीं, प्रीवियस ईयर के जो Question Paper होते हैं वही हैगा, उसी में से हमें पता लग जाएगा कि semester 1 में के जो एग्जाम हैंगे हमारे उसमें कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं और किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि डीयू ने कोई ऑफिशियली Sample Paper वगैरह कुछ रिलीज नहीं किया है जिससे पेपर पैटर्न का पता लग सके, बट हम इस जो प्रीवियस ईयर का Question Paper है उससे देखकर पता लगा सकते हैं कि कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और देखते हैं इस business law के Question Paper के पैटर्न को।
तो देखिए ये हैगा हमारा business law का Question Paper। इसमें लिखा है this Question Paper contain 12 printed page, total 12 pages का आया हुआ है ये, जो भी पिछले ही ईयर का है। Serial number of Question Paper दिया है, यूनिक पेपर कोड दिया है, name of paper, name of course, semester 1 का है, ड्यूरेशन हैगी 3 आवर्स की और मैक्सिमम मार्क्स हैंगे 75 मार्क्स। जैसे कि मैं आपको पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ कि कितने मार्क्स का पेपर आना है और कितना टाइमिंग का है। इंस्ट्रक्शन दी है, write your roll number on the top immediately. सबसे पहले रोल नंबर लिखना है, फिर अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। All question carry equal marks, सभी क्वेश्चन बराबर मार्क्स के हैं। आंसर में be written either in English और Hindi, but the same medium should be used throughout the paper. मतलब आप किसी भी मीडियम में आंसर लिख सकते हैं, चाहे इंग्लिश में चाहे हिंदी में, बट पूरे पेपर में वही मीडियम होना चाहिए। अगर आप इंग्लिश में लिख रहे हैं तो पूरा पेपर इंग्लिश में होना चाहिए और हिंदी में लिख रहे हैं तो पूरा पेपर हिंदी में। ये हिंदी में इसके यही इंस्ट्रक्शन से दी गई हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 1 आया है, 1 का ए पार्ट है, मतलब इसमें क्या होता है क्वेश्चंस को ना पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 1 का ए पार्ट हैगा जिसमें हमें क्वेश्चन दिया गया है state in brief with reason statement, true false की स्टेटमेंट है, इन्हें रीजन के साथ बताना है। 9 मार्क्स का ए पार्ट है। बी पार्ट हैगा 6 मार्क्स का, ठीक है। तो टोटल हो गया 1 क्वेश्चन हमारा 15 मार्क्स का, मतलब सारे क्वेश्चन 15-15 मार्क्स के हैं, टोटल 5 क्वेश्चन हैंगे इस Question Paper में, ये हमें पता लग गया यहीं से, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में चॉइस दिया है, या तो हम ये वाले ए या बी पार्ट कर सकते हैं या फिर ये नीचे और दे रखा है इसमें से ए या बी पार्ट हम कर सकते हैं। ये भी हमारे वही 9 और 6 मार्क्स के ही आएंगे, ठीक है। ये देखिए हिंदी में भी बता रखा है इनको आपको, अगर आप हिंदी में लिखना चाहें तो हिंदी में लिख सकते हैं। फिर सेकंड क्वेश्चन आया हमारा, इसका ए पार्ट हैगा फाइव मार्क्स का, बी पार्ट हैगा इसका सेकंड का फाइव मार्क्स का और सेकंड का सी पार्ट भी फाइव मार्क्स का है। तो ये सेकंड क्वेश्चन भी हमारा पूरा फिफ्टीन मार्क्स का हो गया। और करके इसमें ऑप्शन में तीन पार्ट और दे रखे हैं, मतलब क्वेश्चन नंबर वन में भी हमारे पास चॉइस थी, क्वेश्चन नंबर टू में भी हमारे पास चॉइस है और सारे क्वेश्चन फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स के फाइव क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। आगे देखिए जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें भी ए पार्ट हैगा फाइव मार्क्स, बी पार्ट हैगा फाइव मार्क्स, सी पार्ट हैगा फाइव मार्क्स। और इसमें भी हमारे पास चॉइस है, इसमें भी ए पार्ट हैगा थ्री, ए जो चॉइस वाला है उसमें हमें ए का भी फर्स्ट पार्ट दे रखा है, सेकंड पार्ट दे रखा है, थर्ड पार्ट दे रखा है थ्री थ्री मार्क्स का, तो ये नाइन मार्क्स हो गए। और बी पार्ट दिया है सिक्स मार्क्स का, तो ये पूरे मिला के सिक्सटीन मार्क्स हो गए। मतलब क्वेश्चन नंबर वन में भी चॉइस है अब तक हमारे पास, टू में भी चॉइस है और थ्री में भी चॉइस है। आगे देखते हैं, आपको हिंदी में भी यही सारी चीजें दे रखी हैं, देखिए। अब देखिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर का A part five mark, B part five mark, C part five marks. ये फोर्थ में भी हमारे पास तीनों तीन पार्ट आएंगे फाइव फाइव मार्क्स के, और ऑप्शन में दे रखा है इसके एक और जिसके ए बी और सी पार्ट आएंगे फाइव फाइव मार्क्स के, ठीक है। ये देखिए, तो मतलब फोर्थ क्वेश्चन में भी हमारे पास चॉइस भी है और फोर्थ क्वेश्चन हमारा पूरा फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन हैगा। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव हैगा, A part five mark, B part five marks, C part five marks, और इसमें भी हमारे पास चॉइस है A B C five five marks. तो देखिए इस Question Paper को देखने के बाद हमें ये पता लग गया कि इसमें सारे क्वेश्चन टोटल फाइव क्वेश्चन आने हैं आपके, सारे क्वेश्चन फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स के होने हैं। अब एक full fledge question fifteen marks में नहीं आएगा, पार्ट होकर आएंगे उसके, या तो थ्री थ्री मार्क्स के या फाइव फाइव मार्क्स के पार्ट हो जाएंगे। मैक्सिमम जो हमने देखे हैं फाइव फाइव मार्क्स का पार्ट बना देते हैं, फाइव फाइव मार्क्स के थ्री पार्ट दे देते हैं एक क्वेश्चन के अंदर। और जो मैक्सिमम मार्क्स हो सकते हैं किसी क्वेश्चन के वो नाइन मार्क्स का सबसे हाईएस्ट मार्क्स का क्वेश्चन है, नाइन मार्क्स से ज्यादा का कोई क्वेश्चन नहीं आएगा पार्ट में भी, ठीक है। और मिनिमम तो थ्री तक जा सकते हैं, थ्री का, फाइव का और नाइन का, इनमें से आते हैं। तो मे बी आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें इस टाइप के और इंपॉर्टेंट कंटेंट से अपडेटेड रहने के लिए। आज के लिए इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.